Hello dear students, welcome to Indian Advance Studies. आज इस वीडियो में मैं आपको DIT University का रिव्यू दूंगा। तो इस वीडियो में मैं आपको DIT University के का रिव्यू देने वाला हूँ। यूनिवर्सिटी कैसी है, क्यों आपको एडमिशन लेना चाहिए, कहाँ पे है ये, इसमें कौन कौन से प्रोग्राम्स होते हैं, इसके एकेडमिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे, इसमें रिसर्च कौन कौन सी होती है, प्लेसमेंट और सी डी सी इसका कैसा है, कहाँ कहाँ प्लेसमेंट हुई है यहाँ पे, इन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे हम लोग। ये कहाँ पे स्थित है, आप यहाँ पे एक छोटा सा वीडियो आप देख सकते हैं। ये वीडियो जो है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे दी गई है, जहाँ पे यूनिवर्सिटी कितनी बड़ी है आप यहाँ पे देख सकते हैं, पहाड़ों के बीच में है। और एक चीज़ और बता दूँ, राइट now मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ फेब्रुअरी ट्वेंटी टू में, आज की डेट ट्वेंटी टू, ट्वेंटी वन है, माफ़ कीजिएगा ट्वेंटी टू है। तो फेब्रुअरी ट्वेंटी टू को मैं ये शूट कर रहा हूँ, और जबकि मेरे यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो करीबन थर्टी डिग्री है, वहीं पर देहरादून में ये टेम्परेचर है ट्वेंटी टू, यानी मैं आप समझ सकते हैं कि टेम्परेचर काफ़ी प्लेजेंट रहता है वहाँ पे अगर आप एडमिशन लेंगे तो। चलिए तो हम लोग बात कर लेते हैं प्रोग्राम्स की, कौन-कौन से प्रोग्राम, यानी प्रोग्राम मतलब कौन-कौन से कोर्सेज ऑफर्ड होते हैं। तो यहाँ पे आपको डिप्लोमा मिलता है, डिप्लोमा फार्मेसी में कर सकते हैं, अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज आप कर सकते हैं computer science engineering, artificial intelligence and machine learning and robotics, data science and analytics, internet of things and edge computing, cyber security and privacy, computer vision and biometrics, cloud computing and blockchain, full stack and developers, information technology, electrical engineering, civil engineering, electronics and telecommunication engineering, mechanical engineering, petroleum and engineering, architecture, B D E S, interior, B D S, U I U X, B D E S, visual graphics and animation. आप मैथमेटिक्स में, इंग्लिश में, इकोनॉमिक्स में, स्टैटिक्स में, physics, chemistry, pharmacy, computer application में अंडर ग्रेजुएशन कर सकते हैं। वहीं पर पी एच डी जो है <coughs> माफ़ कीजिएगा, पोस्ट ग्रेजुएट आप computer science, power system, structural engineering, computer application, mathematics, chemistry, physics, बहुत सारी जगहों पे आप बहुत सारे कोर्सेज जो हैं वो आप कर सकते हैं। वहीं पर डॉक्टरल में आप पीएचडी कर सकते हैं, जाकि यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज हैं। मोस्ट फेवरेट कोर्स है बहुत सारे लोगों का computer science engineering. I will highly recommend, आप यहाँ पे ज़रूर जाएँ और यहाँ पे <coughs> करें, एडमिशन लें। तो यहाँ पे बता दूँ, DIT University में चौबीस साल से ज़्यादा का इनका एक्सपीरियंस है, टू हंड्रेड सेवेंटी प्लस इनके फैकल्टी मेंबर्स हैं, फिफ्टी थाउजेंड, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड इनके पास स्टूडेंट्स हैं जो बहुत अच्छा कर चुके हैं, और एटीन थाउजेंड से ज़्यादा इनके पास एलमनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम जो है किस तरह से इनका शुरू हुआ, इस तरह से आप देख सकते हैं। फ़ोटोज़ है, वर्चुअल टूर है, यहाँ पे फ़ोटोज़ में थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ, देन हम लोग डाइव करेंगे इनके प्लेसमेंट्स के ऊपर। तो ये इनका रिव्यू था एक छोटा सा, जो आप देख सकते हैं पहाड़ों के बीच में इनका यूनिवर्सिटी है। फिफ्थ कॉन्वोकेशन सेरेमनी हुई थी इनकी जनवरी दो हज़ार बाईस में, प्लेसमेंट उत्सव मनाया था। मतलब बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, इंडिपेंडेंट डे सेलिब्रेशन होता है इनके पास। टेडेक्स DIT University में हुआ है, नो डाउट अच्छा है।
फोर्थ कॉन्वोकेशन इनका 2020 में हुआ था। इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी आईसीटी बोलते हैं इसको, 2020 में हुआ था। इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन हुआ था। आप यहाँ पे क्लिक करके इनके फ़ोटोज़ गैलरी है जो आप देख सकते हैं, यूनिवर्सिटी का भी फ़ोटो देख सकते हैं आप। मैं मतलब काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी लगी मुझे क्योंकि यहाँ पे फ़ोटोज़ भी काफ़ी अच्छे हैं। और यहाँ पे देखते हैं हम लोग थोड़ा सा फ़ोटोज़ को इन्होंने स्क्रॉल करने का सिस्टम नहीं दिया। This photo really looks good. देखिए आप चाणक्य लिखा हुआ है और यहाँ पे फ़ोटोज़ हैं जिसे आप मूव कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी का कैंपस है यहाँ पे और बहुत सारे जो गार्ड्स वगैरह हैं सारे खड़े हैं। और यहाँ पे इंडिपेंडेंस डे का सेलिब्रेशन हो रहा है और आई थिंक ये कोविड गाइडलाइंस का पालन करते हुए सबके सब लोग एक दूसरे से दूर हैं। So these are the things which I really appreciate about the university. और अब आते हैं हम लोग प्लेसमेंट्स के ऊपर। तो यहाँ पे प्लेसमेंट्स हाईलाइट्स हैं जो हम लोग देखेंगे कि प्लेसमेंट्स के हाईलाइट्स क्या हैं, किस तरह के से प्लेसमेंट्स हुई हैं यहाँ पे। तो 2018-19 में 986 ऑफर्स थे, 2019-20 में 1032 ऑफर्स थे, 2020-21 में 1250 ऑफर्स थे। तो इस तरह से ऑफर इनके टोटल बढ़ते गए। 2500 से ज़्यादा कंपनीज आती थी, जैसे आपका वर्क इंडिया आया था जिसने thirty five lakhs per annum का पैकेज दिया था, कोड कोड नेशन आया है, लेनोवो ने twenty nine lakhs per annum का ऑफर दिया है, कम्यूल कॉम वॉलेट गोल्ड्स गोल्ड्समैन सैच 22 लाख से। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारी कंपनीज आई हैं, टीसीएस जैसी कंपनीज हैं, हिटाची जैसी companies, Klick Labs, NCR, Optum और बहुत सारी कंपनीज आई हैं, डेल वगैरह, एटॉबी वगैरह आई हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टॉप डोमेस्टिक प्लेसमेंट्स इनकी जो है ये 21 लाख पर एनम, वहीं पर अमेजॉन के में स्टूडेंट्स ने 25 लाख पर एनम का पैकेज पाया है। वर्क इंडिया में 35 लाख का पैकेज मिला है स्टूडेंट्स को। और यहाँ पे अवार्ड देख सकते हैं आप, मिंडा ने अवार्ड दिया, यूनो मिंडा ने, और आ, उसके बाद सिक्योर मैटर्स ने इनको अवार्ड दिया है। Excellence award most innovative idea, Vikram award best project idea में दिया है। और स्टूडेंट्स प्लेस हुए हैं यहाँ पे 68% जो स्टूडेंट्स हैं वो 5 लाख से ज़्यादा के पैकेज पे प्लेस हुए हैं। वहीं 17% स्टूडेंट्स जो हैं वो टेन लाख से ज़्यादा के प्लेसमेंट पे हुए हैं। वहीं 9% से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं, यानी 100 में से 9 स्टूडेंट्स जो हैं वो 15 लाख से ज़्यादा के पैकेज पे हुए हैं। वहीं 6% स्टूडेंट, यानी अगर 500 स्टूडेंट्स गए हैं तो सिक्स फाइव या थर्टी, तीस स्टूडेंट जो है ऐसे बीस लाख के, 20 लाख से ऊपर के पैकेज पे गए हैं। तो इस तरह से इनकी जर्नी रही है। यहाँ पे स्टूडेंट्स का टेस्टिमोनियल देख सकते हैं आप, जहाँ पे ईशांत बंसल, साहिल चौधरी, रूपक भारद्वाज, समीर रिजवी, कमलेश रुवाली, ये लोग BTech computer, BTech mechanical engineering किया है, पर फिर भी डिज़ाइन वेब टेक्नोलॉजीज़ के साथ गए हैं। यहाँ पे BTech computer science and engineering किया है, विप्रो के साथ प्लेसमेंट हुआ है। बायो बीटेक पेट्रोलियम इंजीनियरिंग बाईजूस के साथ प्लेसमेंट हुआ है। बीटेक सिविल इंजीनियरिंग कॉजिन कॉग्निजेंट के साथ हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी चीज़ें जो है प्लेसमेंट से रिलेटेड सारे हाईलाइट्स यहाँ पे दिए गए हैं, because these are the pure data जो यूनिवर्सिटी ने खुद अपलोड किया है और आपको ये चीज़ें माननी होंगी, because these are the things which are on paper and university इसको आपके सामने समक्ष रखती है, क्योंकि आप इससे बेहतर जानकारी इकट्ठा कर सकें और आप एडमिशन यहाँ पे ज़रूर ले सकें। मैं रिकमेंड करूँगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पर क्लिक करें और यहाँ पे एडमिशन ज़रूर आपको लेना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैंपस में प्लेसमेंट्स होते हैं, एक्सपर्ट के लेक्चर्स होते हैं, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग स्टूडेंट्स की होती है, स्टूडेंट्स के प्रोजेक्ट होते हैं, इंडस्ट्रियल विजिट होता है, करियर करियर ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है। तो यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आई टीज़ में, मैन्युफैक्चरिंग में, कंसल्टिंग में, B S F, B F S I, F M C G और अलग अलग कैटेगरीज में कैसे लोग गए हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा शेयर जो है वो आई टी और I T E S का है। दो I will recommend कि आप उस हिसाब से आप अपने करियर को चूज़ करें। वेल, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ पे जाके आप इनसे और ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं अगर आपको कोई चाहिए तो। यहाँ पे जस्ट सिंपली क्लिक करना है और आपको अप्लाई करना है नए एडमिशन के लिए, जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा और यहाँ पे आप एडमिशन क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पे बी ए कितने कोर्स हैं और कौन कौन से ईयर के कोर्स हैं, कितने साल के लिए हैं, सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है। उम्मीद है इस वीडियो ने आपके DIT University के रिव्यू से रिलेटेड सारी क्वेरीज को क्लियर किया रहेगा। ऐसी ही वीडियोज़ अगर आपको फ्यूचर में चाहिए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें अगर यह वीडियो पसंद आई तो। Thank you so much for watching.